So guys welcome back and स्वागत है आप सबका हमारे एक नए वीडियो पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे न्यू अपडेट एंड इवेंट के बारे में। तो भाई इंट्रो तो पूरा हो चुका है तो मैं आपको इस वीडियो के थोड़ा डिस्क्रिप्शन दे देती हूँ। तो भाई इस वीडियो में एक्चुअली जो हमारे न्यू अपडेट्स आने वाले हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी और भाई कुछ न्यू इवेंट्स हैं जो आ, मैं इस वीडियो में कवर कर दूंगी। तो भाई चैनल में नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन ऑल पे ज़रूर सेट कर देना। और गाइस तो स्टार्ट करते भाई हमारा ये वाला वीडियो। तो गाइस हमारी पहली अपडेट है कि आपको OB29 UPDATE के बाद क्या देखने को मिलेगा नया। तो भाई हमारे OB29 UPDATE के बाद आपको न्यू मोड देखने को मिल सकता है। पहला लोन वॉल्फ और नया कस्टम रूम, मतलब ऐसे ही क्राफ्ट लैंड करके न्यू मोड देखने को मिलेगा। तो ये दोनों मोड ही न्यू आने वाले हैं। तो भाई इसको मैं अच्छे से आपको बता देती हूँ पहले। तो गाइज़ हम लोग पहले लोन वॉल्फ मोड के बारे में बात करेंगे, जिसमें आप ये मोड के बारे में सुन के भाई आप लिटरली खुश हो जाओगे। भाई क्या है उसमें कि आप जैसे ही वो ओपन करोगे वैसे ही आपको दिखेगा वन वी वन, मतलब आप रैंडम बंदों के साथ वन वी वन खेल सकते हो, बट भाई आप जिससे खेलना चाहते हो उससे नहीं कर सकते। उसको इसके लिए तो आपको कस्टम बेस्ड करना ही पड़ेगा, कस्टम ही कराओ। और अगर आपको रैंडमली खेलने का मन है तो भाई वो आप वो लोन वोल्फ वाला मोड यूज़ कर सकते हो। और भाई ये जल्दी twenty O B twenty nine update के बाद आपको देखने को मिल जाएगा। तो भाई अब हम लोग बात करते हैं हमारे दूसरे आ, मतलब कस्टम जैसा जो आया है उसके बारे में। तो भाई क्राफ्ट लैंड में क्या होगा भाई, एकदम माइनक्राफ्ट जैसा है, मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। तो गाइज़ ये वाला मोड देख लो, ये आपको अपने OB29 UPDATE के बाद देखने को मिल जाएगा। तो भाई ये एडवांस सर्वर है और भाई देखो इसमें आप अपनी मर्ज़ी से मैप बना सकते हो। भाई देखो आप कुछ भी डाल सकते हो या पूरा क्लीन भी कर सकते हो भाई। तो बहुत ही ओपी मोड, बिल्कुल माइनक्राफ्ट ले आया, पहले पेट रंबल ले आया अमंग अस का कॉपी, अब ये ले आया माइनक्राफ्ट की कॉपी। तो भाई ये मोड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो भाई चलते हैं हमारे सेकंड अपडेट की तरफ। पहले अपडेट में मैंने इतना कुछ बता दिया है, तो भाई सेकंड अपडेट भी बहुत ओपी होने वाला है। तो गाइस सेकंड अपडेट में आपको न्यू कैरेक्टर देखने को मिलेगा भाई, बहुत ही ओपी कैरेक्टर है। तो भाई ये वाला कैरेक्टर मैं आपको फुल डिटेल्स में बता दूंगी। इसमें आपको एडम का चेहरा दिखाई दे रहा है, बट ये एडम नहीं है, ये छु ये छुपाने के लिए किया है बस एडवांस सर्वर ने।
मतलब गरेना ने एडवांस सर्वर में। तो पहले हम लोग इसकी एबिलिटी देख लेते हैं भाई, बहुत ही ओपी एबिलिटी और आई थिंक ये नहीं आना चाहिए था, बट फिर भी देखो भाई क्या है इसकी एबिलिटी। देखो पहले मैं आ, पहले नॉक हो जाते हो, एक मिनट रुको। तो गाइस पहले इसकी एबिलिटी देखो, यहाँ पे देखो ब्लैक स्क्रीन कर दिया है, बट इससे हमारी हेल्थ बहुत जल्दी बढ़ी है। देखो जैसे ही अगर जैसे ही मैं नॉक होती हूँ, देखो यहाँ पे आया सेल्फ रिवाइवर, मतलब कि आपको बंदों की ज़रूरत नहीं है कि वो आपको रिवाइव करेगा, सेल्फ रिवाइव हो जाओगे आप। तो ये बिल्कुल भी बहुत ही मतलब बहुत ही बेकार चीज़ है ये कि भाई जिनके पास ये नहीं है उनका तो भाई हारना पक्का ही है भाई कि वो खुद ही रिवाइव हो जाएंगे। तो भाई इसका बस एक ही सॉल्यूशन है कि जिसको आप मारो पूरा ख़त्म करो, और दूर से मारोगे फिर वो अपने आप रिवाइव हो जाएगा, फिर आपको फिर से रश करके उसको मारना होगा। तो ये वाला मतलब ये वाला कैरेक्टर बहुत ही घटिया कैरेक्टर, मुझे अच्छा नहीं लगा ये चीज़। गरेना मतलब पूरा बेकार कर दिया ये, मतलब नहीं करना चाहिए था ऐसा, क्योंकि जिनके पास diamonds नहीं है, जो टॉपअप नहीं करा सकते हैं वो लोग ये उनका तो बस पूरा ख़राब ही हो जाएगा पूरा गेम का। तो गाइस वैसे हम लोग कुछ कर तो नहीं सकते हैं, अब गरेना को कोई क्या ही बोलेगा, छोड़ो भाई, कुछ नहीं कर सकते और कुछ करना भी नहीं है, अब छोड़ो। तो भाई चलते हैं हमारे थर्ड अपडेट की तरफ। तो उससे पहले गाइस ये कमेंट में ज़रूर बता देना कि तुम्हें ये वाला सेकंड अपडेट में जो भी कैरेक्टर न्यू आने वाला है वो कैसा लगा आपको, क्योंकि मुझे तो बिल्कुल भाया नहीं ये वाला कैरेक्टर, मतलब इतना ख़तरनाक स्किल है इसका कि क्या ही बताए, वो खुद बंदा खुद ही रिवाइव हो जा रहा है भाई, ये बहुत ही मतलब गलत बात है यार। गरेना ने एकदम स्कैम कर दिया फिर से, मतलब जो भी अच्छे प्लेयर है वही फिर से रिवाइव हो जाएंगे। और पता नहीं कि ये क्लासिक में भी होगा, क्लासिक में हो गया तो भाई क्या होगा सोचो भाई, मतलब कोई बंदा बहुत दूर रहेगा वो भी रिवाइव हो जाएगा भाई, सोचो एक बार कि क्या हो जाएगा, पूरा गेम चेंज हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको मेरे पिछले वीडियो में बोल ही दिया था कि भाई पिछले वीडियो में क्या आपको क्या क्या फ्री में मिलने वाला है, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाके देख लो वो पहले, फिर आके ये देखना तो आपको पूरा क्लियरली समझ में आ जाएगा। तो गाइस जैसा कि आपने आज लॉगिन किया होगा अपने गेम में तो आपको दिखा होगा फिर से जैक कैरेक्टर आपको फ्री में मिल गया है फोर्टीन डेज़ के लिए, सेवन डेज़ के लिए मैंने उतना ध्यान नहीं दिया है। तो भाई आपको कलेक्ट टोकन्स करना है, आज आपको टोकन कलेक्ट करना है, पाँच छः गेम खेलो, फिर एक को मारना है, बुया करना है, ऐसे करके आप कोई भी अपने मनपसंद मतलब गन स्किन आप निकाल सकते हो। तो मेरी राय लो तो आप यू एम पी या ए डब्ल्यू एम की स्किन निकाल लेना, क्योंकि भाई एक एक स्किन आसानी से मिल जाती है, U M P A W M की स्किन आसानी से नहीं मिलती है। बाकी आप कौन सा स्किन निकालोगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अभी तक आपने निकाला है कि नहीं मुझे बता दो, क्योंकि मैंने आज सुबह से बस एक ही गेम खेला क्योंकि और मुझे टाइम नहीं मिला। तो भाई तो गाइज़ आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वैसे भी बहुत लंबी वीडियो बन गई है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। चलो भाई तुम लोग सब्सक्राइब नहीं करते भाई, चलो मेरे साथ सब्सक्राइब करना। ओके गाइस कर दोगे ना? तो भाई चलो करते हैं भाई, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, बेल वाला आइकन ऑल पे सेट कर दो। और भाई हो गया, कर दिया ना? Thank you so much guys, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।